तो यार अगर आपका बजट साथ अथर आहिए साथ सकंथा जार के बजट में एकका प्रफोट स्माट्फोन लेता ने जाते हुए तो वीडियो सिर्फ आपके लिए वीडियो को पूरे स्केरbot मत नमबर वाइस सीधी बात करते है नमबर फाइब की बात करों नमबर फाइब पर यार मैंने रखा oneplus 8 pro को तो सबसे पहले मैं आपको कहाना जाता हूं जो बंदे international creators है ना उनके पास आपको यह smartphone देखने को मिल जाता है उसका एक reason है because आपको एक stylish premium design देखने को मिल जाता है इसके color वगारा बहुत प्यारी देखने को मिलते हैं उसके बाद आपको तगड़ा प्रोसेसर मिल जाता है अच्छी display मिल जाता है 4K option देखने को मिल जाता है वो भी back camera में and long battery life है तो भई अगर आपने जाना है one plus eight pro के और आप जा सक box में देखने को मिल जाएगा अभी बात करते है इसके main specification की तो display की बात करूँ आपको 6.78 inch full HD display मिल जाती जो की 120 refresh rate के साथ आते है जो की fluid display तो display इसका सच में बहुत धगड़ा है 120 refresh rate सच में matter करता है प्रसाइसर की बात करूँ आपको snapdragon 865 मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ बेस अगर अपने gaming भी करनी है आप नॉर्मली कर सकते है आपको 5G smartphone मिल जाता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते है प्लस 120GB storage battery की बात करूँ आपको 4510ms की battery मिल जाते है 30W का अचा जर कैमरे की बातों को core camera मिल जाता है 48MP प्लस 8MP प्लस 48MP प्लस 5MP selfie की बात करूँ आपको 16MP की selfie मिल जाते है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस आपको 52,000 के बजल में वान प्लस 8 pro देखने को मिल जाएगा तो भाई अगर आपने smartphone की आओ जाना है आप इस smartphone की और भी जा सकते हो smartphone ये भी आपको पूरा तगड़ा मिल जाता है तो भाई आगे बात करते है नबर 4 की नबर 4 की बात कर रही है नबर 4 पर मैंने रखा है Samsung Galaxy S20 FE को तो सबसे पहले में आपको कहाना चाता हूँ कि ये smartphone आपको 45,000 के बज़ड में नौमली मिल जाता है उससे मतलब कम प्राइस में ही आपको देखने को मिल जाता है इसको इस budget range में एकर का reason है because आपको processor design display उसके साथ आपको camera बहुत तगड़ा मिल जाता है अगर आपको अगर आपने gaming करनी है multi-dask की करनी है आपके लिए तो perfect deal हो सकता है प्लस भाई अगर आपने vlogging करनी है cinemati shoot करना है reels बनानी है tik-tok बनानी है प्लस अगर आपने Netflix देखते हो prime video YouTube देखने के ज जा सकते हो samsung galaxy s20 एक पूरा loaded है आपको बहुत पसंद आने वाला अभी बात करते है इसके में स्पेसिफिकेशन की मैं आपको deeply बता देता हूं तो यह डिस्प्ली की बातों को 6.5 इंच फूल HD प्लस दिस्प्ले मिल जाते है जो की सुपर एमुलेट डिस्प्ले जो की 120 रिफ्रेशेट के साथ आती है प्रसाइसर की बात करूं आपको स्नाप्ड्रागन 860 फा मिल जाता है स्टोरीज की बात करूं को 8GB RAM मिल जाते है प्लस 120GB storage प्लस एक्स्पेंडबल भी कर सकते हो बै अगर आप इक्सल जिस पे आप 8K वीडियो अक्रिकार सकते हो बैक कामरे में फ्रंट कामरे की बातों को 32 में एक सल्फी मिल जाते है जिस्पें आप 4K वीडियो रगॉक्षाटिंग कर सकते हो अगर आप ने यूट्यूब वीडियो पर मतल़ है चैकोड करनी है वीडियो अगर दीखना चाहते हो तो सर्च आट कर ले ना सामसिंग लैक्सी एस्टोंटी आफे सिनमेटिक शूट आपको पता जल जागे कि आपको कामरा क्वाल्टी कितनी तगड़ी मिलने वाली है अब आगे बात करते हैं नमबो थ्री की बात करूए है नमबो थ्री पर मैंने रखा है समसिंग लैक्सी एस्टोंटी प्लस को अगर इस स्मार्टफोन की बात करूँ इसका भी डिजान एड़ इसके भी कलर प्रसेसर डिस्प्ले हो गया इसका भी कैमरा बहुत ज्यादा अगर आप पे कर सकते हो 50,000 से लेके 55,000 रुपीज तो आप इस स्मार्टफोन के और चल जाना अगर आप ज्यादा पे नहीं कर सकते हैं तो मैं आपको रिकमेंट करना जाता हूं तो सैमसिंग लैक्सी एस्टोंटी एफी आपके लिए पोफेट डील हो सकता है किसी और स्मा आप इस स्मार्टफोन के और जा सकते हो अभी बात करते हैं मैं आपको डीपली बता देता हूं तो यह डिस्पले की बातों को 6.7 इंच डायनमिक एमुलेट डिस्पले मिल जाते हैं प्रसेसर की बातों को एक्स नॉक्स 990 देखने को मिल जाते हैं जोकि 7 नाइनमिटर टेल के साथ बेज़ जा बहुत अगड़ा अगर आपने गेमिंग बगारा भी करने हैं आप नॉमली इजली कर सोगोगे स्टोरेज की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते हैं प्लस 120GB Storage बैंटरिंग की बात करूं आपको 4500Dms की बैंटरिंग मिल जाते हैं कैमरे की बात करूं आपको क 8,999 के बज़ेड में 8GB मिलेगा अगर आपने उसके अपर जाना तो बहुत जतने मतलो पे करोगे उसके अको 12GB RAM देखने को मिल जाते हैं तो अगर आपने 12GB के और आप जा सकते हो तो यहार में स्पेसिलिकेशन मैंने आपको Samsung Galaxy S20 Plus के भी बता दिये यह स्मार्टफून भी आ जान होगा लुक वाइस मतलो पूरा लोड़िड अगर आपको व्लॉगिंग के लिए चाहिए गिमी के लिए चाहिए अच्छी डिस्पे जाहिए अच्छा डिजान जाहिए आपके लिए पोफ़ए डील हो सकता है अभी आगे बात करते हैं नंबर टू की बात करो यह नंब अगरा होने वाला है अगर आपने गिमींग करने अगर आपने मल्टी डास्किंग करने है जब कोई भी आपने हैवी अप्लिकेशन जो है वो डाउन्लोंड इस्टॉल करने है आपके लिए भी पॉफ़ए डील हो सकता है एक पर आप इसको चाहूड कर लेना आपको 8K वीड र्कॉर्डिंग को फोटोस को बहुत अपर तक लिकल चल जाते हैं यह आप पर है कि आप स्मार्टफून को कैसे यूज़ करते हो ठीक है अभी बात करते हैं इसके में स्पेसिफिकेशन की मैं आपको डीपली बदा देता हूँ तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.81 इंच एम 15Gp जो भी आपके बचलि में सेट बैड़ेगा आप उसका चल जाना पुरिस दो वी प्ल्स हैं धरी स्प्ली अट शॉर्ज के को मिल जाता है था तो यहार, main specification में आपको बता दिये, MI 11 के भी, अगर आपने इस smartphone क्या हो जाना, यह smartphone भी आपको तगड़ा मिल जाता, लेकिन minus point भी मैंने आपको बता दिया, कि आपको front camera में 4th के option नहीं मिलता, वैसे overall देखा जाए, यह smartphone भी पूरा loaded मिल जाता है, अब यह आगे बात करते हैं, number one की, number one की बात कर रही है, number one पर obviously मैंने रखा iPhone 11 को, तो भी, अगर आपका budget 60,000 है, 60,000 के बते में आपको 128GB storage वाला विरिड जो है, वो आपको easily नावर मिल जाएगा, तो भी, अगर आपने smartphone क्या हो जाना, मतलों, अगर आपने iPhone 11 की और जाना, आप जा सकते हैं, आपको A30 बाउनिक चिपसेट देखने को मिल जाती है, जो की बहुत ठगड़ी है, आपको तगड़ा camera मिल जाता है, तगड़ा processor मिल जाता है, display quality भी आपको बहुत ठगड़ी मिल जाती है, उसके बाद, minus point की सीधी बाद करते हैं, minus point थोड़ी सी इसकी battery देखने को मिल जाता है, तो बही अगर आपने cinematic shoot करना जाता है, अगर आपने gaming करनी है न, तो आपके battery थोड़ी सी जल्दी खतम हो जाता है, और कोई भी minus point नहीं है, इसके color बहुत प्यारी देखने को मिलते हैं, अगर आपने smartphone की हो जाना, आप जा सकते हो, इसका भी मैंने link प पर वाइड किया हूँ, आपको description box में देखने को मैल जाता है, मैं आपको recommend करना चाहता हूँ, अगर आपने नहीं चावड गया था, आप चावड करने ना, वैसे तो सभी लोगों ने देखा हूँ आइटिक है, अभी बात करते हैं, इसके main specification की deeply थोड़ी सी बात कर लेते हैं, तो यह display की बातों को 6.1 इंच लिक्टोर रोटीन याँ डिस्प्ले मिल जाता है, 12 MP, 12 MP, अभी बात कर लेकर देखने को मिल जाता है, तो यह main specification में आपको iPhone 11 के भी बता दी, अगर आपने smartphone के और जाना, आप इस smartphone के और भी जा सकते हो, तो अभी बात करते हैं, ज़्यादा confused होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, अगर तो आप iPhone लवर हो तो जाओ आप तो जाओगा iPhone 11 तो अगर आपको Apple से फर्क बगारा नहीं बढ़ता है, तो भाई मैं आपको recommend करना जाता हूँ, 60,000 के budget में आपके लिए perfect deal हो जाता है, Samsung Galaxy S20 Plus वह बहुत ज्यादा दगड़ा ठीक है, मैं आपको MI 11 इसलिए recommend नहीं करता है, विकास आपको जो front camera में 4K option नहीं मिलता है, वैसे देखा जाओ वह पूरा loaded है, अगर आपने MI 11 के और जाना है, आप जा सकते हो लेकिन ज्यादा ता देखा गया है, अगर आप 30,000 से अपर कोई फून लेते हैं तो यार सभी बंदे जो है वो Samsung का फून लेते हैं या Apple का फून लेते हैं, MI हो गया, Poco हो गया, Redmi हो गया, इनकी और लोग नहीं जाते हैं तो भी अगर आप नहीं जाना है, लोडिड़ा उसका परसाइसर, बहुत अगरा डिस्प्ले, डिजाइन, कलर, उसके बाद उसका कैमरा, आप बैक कैमरे में 8K वीडियो शूट कर सकते हो, फ्रंट कैमरे में आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो, और क्या चाहिए, बहीं अगर आपको व्लॉगिंग के लिए, क इसको चाहूर करना, अभी मिलते है नाक्स वीडियो में, ने वीडियो के साथ, मेरी वीडियो यही पर रोजाती है कतम, तो अगर आपको अच्छे लगी वीडियो को लाइक कर रहा है, अभी मिलते है नाक्स वीडियो में, ने वीडियो के साथ, टेंक्यू